आज मैं बात करने वाला हूँ DG Shipping के तुरू जो सर्कुलर निकला है E-Learning का और Online Courses का तो जो भी लोग अगर अपने HTSW Renewal कराना चाहते हैं और कोई फ्रेशर से HTSW Course करना चाहता है या और भी Modular Course या Competency Course करना चाहते हैं तो लोगों के लिए DG Shipping ने E-Learning और Online Circular निकाला है जिसे कि आप Online Course करके Certificate ले सकते हैं तो इसके Certain Procedures हैं जो कि आपको Follow करने पड़ेंगे तो इस पहली बार हो रहा फास्ट टाइम हो रहा है इसलिए बहुत लोगों कन्फूजन है कि कैसे E-Learning में क्या Procedure कैसे Follow करना है उसके बाद क्या करना है तो बहुत सारे Confusions मैंने देखे मेरे पर Message आ रहे थे और In fact मेरा भी मैं भी करने गया तो मेरा एक Problem कारण मेरा Course पॉस्पोर्ण कर गित दिया क्या है तो मैं बताऊंगा कि आपका एक Mistake आपको मतलब Course करने से रोख सकता है तो बने रहे इस वीडियो के साथ और इस वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें तो चली चलते हैं अगर किसी को अपना STW Course कोई modular course है या कोई भी competency course है उसको refresh कराना है फिट से करना है और या उसके validity खतम हो चुके तो उसको दुबारा करने जा रहे है तो आप यह जो प्रोसीजर से उसको जरूर फॉलो करें ताकि आप किसी mistakes से बच सकें तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसके procedures क्या क्या है तो सबसे पहले जो प्रोसीजर जा रहे किया कि आप e-learning करो मेरे website पर आकर उसके बाद आपको एकडमी में जाओ जो MTI अकडमी में जाओ जो कि यह सब जो course है आप जो करना चाहते हो प्रोवाइड करती है और वहाँ पर करो और बागी जो exact exam होगी उसके भी उसके details में दूँगा तो सबसे पहले e-learning के बारे में बता दूँ आपको क्या करना है कि DJ Shipping website पर जाना है वहाँ पर e-learning option है e-learning में आपको enroll करना है तेखाँ उससे पहले guys सबसे one of the most important information आप सभी को अपना जो DJ Shipping website पर अपना profile है उसको update कर देना है मतलब कि आपका जो recent photo, signature, phone number आप ये सब आपको मेक्सिवर कि आप ये सब अपडेट कर चुके हो अगर कर भी चुके हो तो एक बार जाकर confirm कर लो अगर नहीं है तो आपको फिर problem होगी आगे चलके ये सब करने के बाद आप DA Shipping के e-learning option पर जाकर करके वहाँ पर enroll कर सकते हो enroll करने के लिए आपको normally तिन step में enrollment हो जाता है सबसे पहले आपको endorse number माएगा email ID आपको already by default आजागा date of birth वगरा माएगा मतलब दो-तिन option से आप enroll कर सकते हो फिर आपको एक verification mail आएगा confirmation mail आएगा आपका जो register email ID है उस पर आएगा वहाँ पर उस email में आपको details रहेंगे e-learning के और उसके बाद आपको username जो कि आपका email ID रहेगा और एक password मिलेगा उस username और password से आप फिर से login कर सकते हो वहाँ पर login करने की procedure से आप e-learning में जाओ उसके बाद आप जो course रख किये हो enroll किये हो जिस course के लिए वहाँ पर आएगा उसको आप वहाँ पर आपको username में अपना username डालना है password डालना है फिर आपको आएगा face verification जितने बार भी आप login करोगे उतना बार आपको face verification करना पड़ेगा तो face verification करने के बाद आपका new tab खुलेगा जिसमें आपको यह सब options रहेंगे आप देख सकते हैं स्क्रीन पर तो यहाँ पर आपको दिखेगा home फिर exit फिर assignment दिखेगा तो इस assignment में जाकरके आपको यह e-learning complete करना है assignment में गए उसके बाद assignment में आपको e-book में लगा e-book को आपको पूरा थ्रूली पढ़ना है आपका जितना hours का course है जैसे कि आपको tanker, oil and tanker foundation course करना तो उसकी validity है उसका course का duration है 28 hours है तो आपको e-book में जाकर 28 hours उस course को complete करना है तभी आपको assignments का option दिखेगा तो आप assignment कर सकते हो complete कर सकते हो तो आपको मैं टैप पर दिखात दे रहा हूँ इसा आपको मिलेगा home page मिलेगा उसका उसके बाद आपको e-book मिलेगा आप जाओ उसको पढ़ो उसकी सारी videos देखो आपका वहाँ पर आपका 100% होना चाहिए plus 100% होने के बाद जी कोई फायदा नहीं है अगर आप 28 hours complete नहीं कियो हो 28 hours के लिए यह बस oil tanker, oil and chemical tanker fabrication course जो BTO, CT, CEO course है बाकी अगर आप दूसरा course करना चाहते हो PSSR, PhD FPFF तो यह सब के durations अलग-अलग हैं 6 गंटे, 7 गंटे तो अपने course duration को आपको जानना है कितने है और उसके recording आपको वहाँ पर समय बिताना है पढ़ाई करना है और यहाँ पर quiz भी हैं आप हरे topic के end में quiz मिलेंगे आप quiz करो और वह quiz guys exit exam के लिए बहुत ही important quiz है आप quiz के screenshot ले सकते हो quiz submit करने के बाद आप रहा procedure अगर आपको रिपोर्ट चेक करना कि आपको आप कितने घंटे कर चुके और कितने घंटा बागी रिपोर्ट चेक करना है तो आप normally guys assignment के assignment option आएंगे यहाँ पर उसके last option रहेगा रिपोर्ट का रिपोर्ट में आप click करो आपको आपका उसमें सारा analysis रहेगा आप कितना time बिताया हो इस course का duration दिखेगा उसके बाद access time दिखेगा कितना quiz item के हो यह सब दिखेगा तो यहाँ पर जाकर के आप कर सकते हो और guys स्टार्ट करने सब यहाँ पर एक help का option है वह help का option भी जाकर के एक PDF खुलेगी उसको पर एक thoroughly उसको देखो उसको पढ़ो तो आपको एक basic idea हो जाएगा e-learning course के बार है उसके बाद e-learning course complete कर लिए आपका duration complete हो गया तब assignment के लिए एक बार आएगा assignment में आपको click करना है make sure guys आपके पास PC हो या laptop हो आप phone से यह course e-learning का course मत करो आपको बहुत problem होगी और आप करेंगे भी उसके बाद exit exam या assignment please guys आप laptop या PC से ही करो phone से open नहीं होगा उसका page ठीक है तो आपको एक laptop की जड़रत पढ़ सकती है exam के time और उसके बाद guys आप help में जाकर कर सारे पढ़ लिए उसके बाद आप e-learning करो उसके बाद assignment अगर आपका complete हो जाता है duration, SS time complete हो जाता है तो 28 hours for BTO, CTO के लिए है basic oil tanker and chemical tanker तो अगर वह आप complete कर लेते हो तो assignment का option assignment आप दे सकते हो इसमें basically 30 questions रहेंगे for 30 minutes आपको 50% लाना मतलब 15 questions सही करने है तब आप pass कर सकते हो इस course को नहीं तो यह आपको 3 items में pass करना है 3 items में अगर pass ने कर पाऊगा तो आपको यह procedure फिर से दो रहाना होता है और यह guys यह e-learning का time 180 days का होता है इसका मतलब कि 180 days में इस course को complete कर सकते हो मतलब आराम से complete कर सकते हो तो इस course को complete करने के बाद आपका e-learning complete हो गया assignment complete हो गया उसके बाद आप exit exam में जाओगे आपको exit exam देने का permission नहीं मिलेगा क्योंकि वह exam आपको कोई institute ही conduct कराएगी तो अगर आप course complete कर चुके है e-learning का उसके बाद आप जाकर के कोई भी institute से आप जाकर के वह course complete करो वहाँ course complete होने के बाद आपको वह लोग ही conduct कराएगे exit exam का exit exam guys आपका e-learning में आप e-book पढ़े हो वह बहुत ही beneficial exit exam के लिए exit exam आप clear कर लिए मतलब के आपका course complete हो गया you have done with your course then you may proceed further for next process so this is the video all about e-learning, dg-shipping, circulars for exit exam and all the courses so guys go through this and all the best guys